हेलो बच्चों, आज हम लोग डिटर्मिनेंट में नेक्स्ट क्लास देखेंगे। ओके, तो आइए हम लोग डिटर्मिनेंट में पिछले दिन जो है छः प्रॉपर्टीज तक देखे थे, आज सातवां प्रॉपर्टीज आप लोग देखिए। इसके बाद हम लोग क्वेश्चन बनाने का प्रयास हम लोग करेंगे। तो सातवां प्रॉपर्टीज है कि यदि किसी डिटर्मिनेंट के एक रो को दूसरे रो में या एक कॉलम को दूसरे कॉलम में ऐड या सब्सट्रैक्ट कर दिया जाए तो डिटर्मिनेंट का मान अपरिवर्तित रहता है, माने डिटर्मिनेंट का मान चेंज नहीं होता है। देखिए कहने का अर्थ क्या हुआ, यह कोई डिटर्मिनेंट आपको दिया हुआ है। अब अगर आप जो है सी थ्री के जगह पर, यहाँ देखिएगा सी थ्री के जगह पर थर्ड कॉलम के जगह पर थर्ड कॉलम में से फर्स्ट कॉलम को घटा कर लिख रहे हैं, तो देखिए तो यह फर्स्ट कॉलम सेकंड कॉलम ज्यों के त्यों लिख लिए हैं। इसमें से यह घटाएंगे तो यह सिक्स हो जाएगा, यह थ्री हो जाएगा, यह फोर हो जाएगा। इसके बाद में और देखिए, मान लीजिए कि हम are to के जगह पर are to में से आर वन घटाते, यह आपका are to है, यह आपका आर वन है। अब are to के जगह पर आर वन को घटा करके लिखना है, तो यह लाइन पहले ज्यों के त्यों लिख दीजिए, तब इसमें से घटाइए, चार में से दो घट गया, दो हो गया, दो में से तीन घट गया, माइनस वन हो गया, और तीन में से सिक्स घट गया तो माइनस थ्री हो गया, और अगला लाइन ज्यों के त्यों। तो यह भी डिटर्मिनेंट का जो मान आप हल कीजिएगा, इस डिटर्मिनेंट का मान वही मान इसका भी होगा, वही मान इसका भी होगा। यानी एक कॉलम में से दूसरा कॉलम को घटा दीजिए या एक रो में से रो को घटा दीजिए, आपके डिटर्मिनेंट के मान पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। इस प्रॉपर्टीज का उपयोग हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉब्लम को हल करने में करेंगे। यह आपका इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टीज हुआ। इसके बाद अब आप लोग थोड़ा क्वेश्चन देखिए। तो क्वेश्चन देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन हम आपको लाते हैं। यह क्वेश्चन है कि वन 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 दिया हुआ है, B C C A A B दिया हुआ है, यह A B plus A C है, B C plus A B है, यह C A plus B C है। इसको कॉमन लेकर के भी लिख सकता है किताब में, ए कॉमन लेकर के बी प्लस सी लिख देगा, बी कॉमन लेकर के इसको सी प्लस ए, इस ढंग से सी कॉमन लेकर के आप मल्टीप्लाई कर रहिएगा तो इतना आ जाएगा। अब आप देखिए इसका मान जो है आपको प्रूफ करना है कि जीरो होगा। तो जहाँ जीरो प्रूफ करना हो वहाँ क्वेश्चन में मैक्सिमम आपका काम होना चाहिए कि या तो आप एक रो को या एक कॉलम को जीरो बना दीजिए या दो लाइन सेम कर दीजिए। प्रॉपर्टीज पहले बता बताए हुए हैं आपको, तो दो लाइन सेम हो जाएगा तभी भी आपका जीरो हो जाएगा। तो इसके लिए हम लोग क्या कर रहे हैं कि सी थ्री के जगह पर C three plus C two का इस्तेमाल हम लोग कर रहे हैं। तो इसको यहाँ पर जोड़ दीजिएगा तो देखिए A B B C C A हो जाएगा, यह यहाँ जुटेगा तो A B B C C A हो जाएगा, यह जुट जाएगा तो A B B C C A हो जाएगा, माने तीनों सेम हो जाएगा। तो यह क्रिया हम लोग कर लिए। अब इस तीनों में अगर एक ही रो या एक ही कॉलम में सेम अंक मौजूद हो तो आप कॉमन ले लीजिएगा। तो यह तीनों में मौजूद है इसलिए हम इसको क्या करेंगे कि कॉमन ले लेंगे। जब यह कॉमन लेंगे तो यह वन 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 हो जाएगा, यह B C C A A B हो जाएगा, यह वन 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 हो जाएगा। तो यह कॉलम और यह कॉलम आपका क्या हो गया, सेम हो गया। दो कॉलम जब सेम हो गया तो इस डिटर्मिनेंट का मान क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ओके, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। यह क्वेश्चन है आपका कि B plus C, C plus A, A plus B इतना फिर इतना दिया हुआ है और इतना बराबर आपको प्रूफ करना है कि टू इंटू डिटर्मिनेंट इतना के इक्वल होगा। अब देखिए इसमें क्या किए हम लोग कि पहले आर वन के जगह पर R one plus R two plus R three कर दिए, इन तीनों को जोड़ करके यहाँ हम लोग लिखे हुए हैं। तो देखिए जोड़िएगा तो दो गो ए हो जाएगा, दो सी हो जाएगा, दो बी हो जाएगा, तो two into A plus B plus C लिख सकते थे। उसी ढंग से इन तीनों को यहाँ जोड़ करके लिखिए तो two P two R two Q हो जाता है, टू कॉमन है, P plus Q plus R हो जाएगा। यहाँ, यहाँ देखिए टू है तो टू एक्स हो गया, टू जेड हो गया, टू वाई हो गया, टू कॉमन है, एक्स प्लस वाई प्लस क्या हो गया, जेड हो गया। बाकी दो लाइन को हम लोग ज्यों के त्यों लिख दिए हैं। अब दो तीनों में सेम है तो दो को हम लोग क्या करेंगे, कॉमन निकाल लेंगे। कॉमन निकालने के बाद में जो बचा हुआ हम लोग ज्यों के त्यों लिख लिए। अब देखिए अब क्या क्रिया किए हम लोग कि आर वन के जगह पर आर वन में से are to और आर थ्री को जोड़ करके घटा दे रहे हैं। ये आर वन है आपका, इन दोनों को जोड़ करके इसमें से घटाना है। तो घटेगा तो सी तो कट जाएगा, बी भी कट जाएगा, लेकिन यह टू ए घटेगा तो ए में से टू ए घट जाएगा तो माइनस ए हो जाएगा। यह क्रिया आप रफ में भी ऐसे लिख करके हल कर सकते हैं कि आप देखिए कि A plus B plus C में से घटाना है आपको इन दोनों को जोड़ करके, तो इन दोनों को जोड़िएगा तो ए ए टू ए हो जाएगा, माइनस में लिखना है, घटा रहे हैं चूँकि, तो इसके बाद इसको माइनस सी लिख दीजिएगा, इसको माइनस बी लिख देंगे, तो बी सी तो आपका कट जाएगा और ए में से टू ए घटेगा तो माइनस ए हो जाएगा। इस ढंग से इन दोनों को जोड़ करके इसमें से घटाइए तो माइनस पी हो जाएगा, इन दोनों को जोड़ करके इसमें से घटाइए तो माइनस एक्स हो जाएगा। अब बाकी दो लाइन ज्यों के त्यों लिख दिए हैं। अब आप क्या कीजिए कि इन दोनों को जोड़ दीजिए और इसको इसमें भी जोड़ दीजिए, मतलब कि are to के जगह पर R two plus R one कर दिए और आर थ्री के जगह पर R three plus R one कर दिए, यानी इन दोनों के जगह पर लिखना है इसको जोड़ते हुए।
तो यह ए कट जाएगा, इसमें भी ए कट जाएगा, इसमें पी कट जाएगा, इसमें भी पी कट जाएगा, इसमें एक्स कट जाएगा, इसमें भी एक्स कट जाएगा, बचेगा minus A minus P minus X जो के तुम लिखे हैं। यह ए कट गया है तो यह सी है, यह आर बच गया, यहाँ जेड बच गया, यहाँ पर भी ए ख़त्म है तो बी हो गया, यह क्यू हो गया, यह वाई हो गया। अब आप इन तीनों में चूंकि माइनस है सेम ज्यों के त्यों कॉमन में है तो इसको कॉमन निकाल दीजिए, तो ए पी एक्स हो गया, सी आर जेड हो गया, बी क्यू वाई हो गया। अब आप क्या कीजिए कि चूंकि प्रूफ करने के लिए यह जो है लाइन सेकंड के जगह पर है और सेकंड यहाँ है, तो इन दोनों को इंटरचेंज कर दीजिए। Are to are three को क्या कर देंगे हम लोग, इंटरचेंज कर देंगे। जब इंटरचेंज करेंगे तो हम कहे थे कि कोई रो दूसरे रो से इंटरचेंज होता है तो डिटर्मिनेंट का साइन बदल जाता है, या माइनस होगा तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। इन दोनों को इंटरचेंज करके हम लोग यहाँ पर क्या कर लिए, प्लस कर लिए, और यही आपको क्या करना था, प्रूफ करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए। देखिए यह क्वेश्चन है आपका डिटर्मिनेंट में दिया हुआ है, आपको इतना बराबर प्रूफ करना है कि four A square B square C square के इक्वल होगा। पहले आप बात समझिए, जब यहाँ पर ए बी सी कॉमन लाना है, A square B square C square दिया हुआ है, तो ए बी सी तो पहले कॉमन लाना होगा ना। तो पहले आप यह देखिए कि कॉमन कैसे निकालें। इसमें भी ए है, इसमें भी ए है, इसमें भी ए है, इसमें बी है, इसमें भी बी है, इसमें भी सी है, इसमें सी है, इसमें भी सी है, इसमें भी सी है। तो इससे ए कॉमन, इससे बी कॉमन, इससे सी कॉमन, तो ए बी सी कॉमन हो गया। जो बच गया उसको लिखिए, यह माइनस ए बच गया, यह ए कॉमन हो गया है तो बी बच गया, यह ए सी में से ए कॉमन है तो सी बच गया, यह बी कॉमन लिए हैं तो ए बच गया है, यह माइनस बी बच गया, यह बी कॉमन है तो सी बच गया, इसमें से सी कॉमन लिए हैं ए बच गया, इसमें से बी बच गया, इसमें माइनस सी बच गया। अब फिर देखिए इसमें सब इस लाइन में से देखिए सीधे ए कॉमन है, यह बी कॉमन है, यह सी कॉमन है, फिर ए बी सी कॉमन ले लिए तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर क्या हो गया, सी स्क्वायर हो गया। जो बच गया वह लिखिए, यह माइनस वन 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 हो गया, यह वन माइनस वन वन हो गया, वन वन माइनस वन हो गया। अब डिटर्मिनेंट में क्या करिए कि जब भी देखिए यह इसको अगर इसमें जोड़ देते हैं तो यह टर्म आपका जीरो हो जाएगा, ये भी आपका टर्म जीरो हो जाएगा, यह दो हो जाएगा। और दो जीरो हो जाता है, हमेशा मैक्सिमम कोशिश करना है आपको डिटर्मिनेंट में यही कि कैसे हम दो टर्म लगातार जीरो कर दें ताकि तीसरा को लेकर के हम तोड़ दें, ताकि तोड़ने में आपकी आसानी हो जाए। तो यहाँ इसको इसमें जोड़ दीजिए, इसको इसमें जोड़ दीजिए, तो जोड़ने से यह क्या हो गया कि जीरो हो गया। देखिए आर वन के जगह पर R one plus R two किए हुए हैं, R one plus R two इसके जगह पर लिखना है इन दोनों को जोड़ करके, तो यह जीरो हो गया, यह भी जीरो हो गया, यह वन वन टू हो गया। बाकी लाइन जो के त्यों आप लिख दीजिए।
अब देखिए थोड़ा सा और, अब क्या किए कि are to के जगह पर R two plus R three कर दिए, इस are to के जगह पर इसको जोड़ करके लिख रहे हैं, तो जोड़िएगा तो यह जीरो, ये भी जीरो हो जाएगा, ये वन वन टू हो जाएगा। देखिए टू जीरो जीरो, यह तीसरा लाइन जो के त्यों लिखे हुए हैं। अब आप देखिए A square B square C square हो गया, जीरो लेकर के तोड़िएगा तो कोई भी टर्म इसमें रहेगा उसको जीरो बना देगा, यह जीरो लेकर के तोड़ेंगे तो कोई भी टर्म होगा तो जीरो होगा। अब आप दो लेकर के सिर्फ तोड़ सकते हैं तो दो लीजिएगा तो यह लाइन खत्म, यह लाइन खत्म, दो जीरो वन वन हो गया, दो जीरो वन वन। अब A square B square C square जम के त्यों, यह दो लीजिए तो दो में से जीरो घटाइएगा तो इतना ही रह जाएगा, तो दो दूनी चार हो गया, और चार A square B square C square हो जाएगा। ओके, आप लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है फर्स्ट कॉलम में one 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 A B C A square B square C square. इसे हम लोग सर्कुलर डिटर्मिनेंट भी कहते हैं। डिटर्मिनेंट हल करते समय दो तीन बातों पर ज़्यादा ध्यान दीजिए। कोशिश आपको करना है कि कैसे हम किसी रो में किसी रो को घटा दें, जोड़ दें, चाहे किसी कॉलम में किसी कॉलम को जोड़ या घटा दें, ताकि उसका अंक तीनों समान हो जाए। यदि वह समान हो जाएगा तो उसे हम लोग कॉमन निकाल सकते हैं, और जब कॉमन निकालेंगे तो वह लाइन जो है वन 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 बच जाएगा। लेकिन इसमें ऑलरेडी आपको वन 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 दिया हुआ है। जब दिया हुआ है तो पहले आपको क्या कोशिश करना है, जब जैसे ही देखिएगा कि तीनों अंक समान मेरा मिल गया है तो इसमें से इसको घटा दीजिए, चाहे इसमें से इसको घटा दीजिए तो यह जीरो हो जाएगा, इसमें से इसको घटा दीजिए तो यह जीरो होगा। माने इस लाइन में से इस लाइन को आप घटाइए, इस लाइन में से इस लाइन को घटा दीजिए तो ये तो दो जीरो बच जाएगा, और एक लेकर के तोड़ दीजिएगा, क्योंकि हम कहे थे कि आप रो भी लेकर के तोड़ सकते हैं और कॉलम भी लेकर के तोड़ सकते हैं। तो देखिए क्रिया यहाँ पर आर वन के जगह पर हम लोग R one minus R two लिखे हैं, आर आर टू के जगह पर R two minus R three लिखे हैं, मतलब कि सेकेंड कॉलम में से थर्ड कॉलम को घटा करके सेकेंड कॉलम सेकेंड रो के पास लिखना है। सेकेंड रो में से थर्ड रो को घटा करके उसको कहाँ लिखना है, सेकेंड रो के पास। यहाँ पर फर्स्ट रो के जगह पर लिखना है, फर्स्ट रो में से सेकेंड रो को घटा करके। तो घटाइए, वन में से वन घटेगा तो जीरो, ए में से बी घटेगा ए माइनस बी, यह हो जाएगा A square minus B square, यह जीरो, यह हो जाएगा बी माइनस सी, यह हो जाएगा B square minus C square, और तीसरा लाइन आप ज्यों के त्यों लिख दीजिए। अब थोड़ा सूत्र पर तोड़ दीजिए कि यह A square minus B square और B square minus C square, तो A minus B into A plus B हो गया, यह हो जाएगा B minus C into B plus C, बाकी ज्यों के त्यों लिखे हुए हैं। अब आप कॉमन निकालिए, देखिए इस लाइन में आपको ए माइनस बी इसमें भी है, जीरो गुणे ए माइनस बी लिखिएगा तो वो आपका जीरो ही होता है, तो जीरो में तो ऑलरेडी सारा अंक लगभग है, क्योंकि उसमें से आप कोई भी चीज़ कॉमन निकाल सकते हो और जीरो ही रहेगा। तो इसमें भी ए माइनस बी है, इसमें भी ए माइनस बी है, इसमें भी ए माइनस बी है, इसमें भी बी माइनस सी है, इसमें भी बी माइनस सी है, इसमें भी बी माइनस सी है। तो इस लाइन से ए माइनस बी कॉमन, इस लाइन से बी माइनस सी कॉमन निकाल लिए। अब देखिए यह zero one A plus B बच गया, यह zero one B plus C बच गया, वन सी सी स्क्वायर हो गया। अब आप क्या कीजिए कि इसको लेकर के तोड़ दीजिए, क्योंकि यह दो जीरो हो गया है तो इसको लेकर के आपको तोड़ने की आवश्यकता नहीं होगी। तो यह लाइन छोड़ दीजिए, यह लाइन छोड़ दीजिए। देखिए A minus B, B minus C जो कहते हैं वन ले लिए, तो यह खत्म, यह खत्म हो गया। ये चारों हम लोग लिख लिए हैं। ये दाहिना हाथ चलाना था, इसमें से बायां घटाना था। तो A minus B, B minus C, यह मल्टीप्लाई कीजिएगा तो बी प्लस सी और घटा दीजिए minus A minus B, B B आपका कट जाएगा तो सी माइनस क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो A minus B, B minus C और सी माइनस ए हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे। देखिए यह दिया हुआ आपको x plus four, two x, two x, two x, x plus four, two x, two x, two x, x plus four. अब आप इसको समझिए फिर से। हम आपको क्या कहें कि कोशिश कीजिए कि हम पहले कॉमन निकाल करके और ऐसे वन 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 की तरह बना दें डिटर्मिनेंट में। तो बनाने से क्या होगा कि तीनों बात समान जब हो जाएगा तो इसमें से यह घटा दीजिए एक जीरो हो जाएगा, यह घटा दीजिए एक जीरो हो जाएगा और एक लेकर के तोड़ दीजिए। अब इसके लिए आप जो है किसी रो को किसी रो में जोड़िए, चाहे किसी कॉलम को किसी कॉलम में जोड़िए। तो अब यहाँ देखिए यह आपका फर्स्ट कॉलम हुआ, यह सेकंड कॉलम हुआ, यह थर्ड कॉलम हुआ। यदि इन तीनों को जोड़ करके यहाँ लिखते हैं तो two x, two x, four x आ x मिल करके फाइव एक्स हो जाएगा, प्लस फोर हो जाएगा। ये भी आपका देख लीजिए कि फाइव एक्स प्लस फोर हो रहा है, ये भी जोड़ रहे हैं तो फाइव एक्स प्लस फोर हो रहा है। ऐसे ना करके आप ऐसे भी कर सकते थे, टू एक्स, टू एक्स और एक्स मिल करके फाइव एक्स प्लस फोर हो जाता है। यहाँ जोड़िएगा तो फाइव एक्स प्लस फोर हो गया, यहाँ देखिएगा तो फाइव एक्स प्लस फोर हो गया। माने आप यहाँ पर R one imply to R one plus R two plus R three भी कर सकते थे, या C one imply to C one plus C two plus C three भी कर सकते हैं। हम लोग लिए हैं कि सी वन इम्प्लाई टू माने सी वन के जगह पर आपको लिखना है C one plus C two plus कितना, सी थ्री। यह फर्स्ट कॉलम हुआ, इसमें दोनों तीनों को जोड़ करके लिखना है तो फाइव एक्स प्लस फोर तीनों हो गया। बाकी दोनों लाइन जो के तेम आप लिख लीजिए। अब ये तीनों सेम हो गया तो कॉमन निकाल देंगे, जब कॉमन निकाल देंगे तो यह वन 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 हो जाएगा, बाकी दो लाइन तो लिख ही देना है सेम। अब आपका काम आसान हो गया कि इसमें से यह घटा दीजिए यह जीरो हो जाएगा, इसमें से यह घटा दीजिए यह जीरो हो जाएगा, एक बचेगा उसको लेकर के तोड़ दीजिएगा। तो देखिए इस लाइन में से मतलब कि सेकेंड रो में से फर्स्ट रो को घटाइए, फिर थर्ड रो में से सेकेंड रो को घटा दीजिए। तो देखिए R two imply to R two minus R one, R three imply to R three minus R two लिख रहे हैं। तो फाइव एक्स प्लस फोर जो कहते हैं फर्स्ट रो तो जो कहते हैं लिखना है, सेकेंड रो के पास क्या लिखना है कि R two minus R one लिखना है। तो वन में से वन घट गया जीरो, एक्स प्लस फोर में से टू एक्स घटेगा तो four minus x, two x में से टू एक्स घट गया जीरो हो गया। या देखिए वन में से वन घट गया जीरो हो गया, टू एक्स में से एक्स प्लस फोर घट गया तो एक्स माइनस फोर हो जाएगा, एक्स प्लस फोर में से टू एक्स घटेगा तो फोर माइनस एक्स हो जाएगा। अब आप वन लेकर के सिर्फ तोड़ दीजिए, तो यह फाइव एक्स प्लस फोर जब कहते हूँ वन लेकर तोड़िएगा तो यह खत्म, यह खत्म हो गया। तो यह मल्टीप्लाई कीजिए तो फोर माइनस एक्स के होल स्क्वायर और माइनस जीरो हो जाएगा। देखिए अब आप इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए तो इतना हो जाएगा, जो कि आपको प्रूफ करना था। इस ढंग से डिटर्मिनेंट जो जो क्वेश्चन आज हम आपको बताए हैं, इन क्वेश्चन को प्रॉपर्टीज को पढ़ते हुए फिर से एक बार जो है पुनः बनाने का प्रयास कीजिएगा। प्रॉपर्टीज आपको थोड़ा शुरू में ज़्यादा रिवीजन करना चाहिए, इसके बाद क्वेश्चन बनाइए, ज़्यादा क्वेश्चन बनने लगेंगे। ओके, आप लोग लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए, हमेशा इसको करते रहिए और हम लोग अच्छे अच्छे वीडियो, इससे भी अच्छे अच्छे वीडियो हम लोग लाते रहेंगे। ओके।